मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। Vinoba Bhave University BEd semester 4 session 2021 से 2023 paper 11 subject knowledge and curriculum part 2 है ये, और इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आ चुका हूँ। आप किसी भी सेशन में हैं, यदि आप इतना कर लेते हैं तो इस पेपर में आपका अच्छा स्कोर हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि 2021 से 2023 के लिए ही स्पेशल है, ये मेरा सेशन है और मैंने ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन गेस किया है और इस इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को आप कर लेते हैं, आप किसी भी सेशन में हैं, आपका Examination बहुत ही बेटर जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहला सवाल जो है वो आपका दिया हुआ है need and criteria of a good text book. आपको ज़रूरत बताना है कि एक अच्छे किताब का क्या ज़रूरत है और किस बुक को हम अच्छा बुक कहेंगे, ये आपको लिखना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दोनों क्वेश्चन हर एक सेशन में पूछा गया है। What is curriculum, define curriculum, what do you mean by curriculum, ये सवाल आपसे पूछा जाएगा। तो ये और इसके अलावा प्रिंसिपल ऑफ करिकुलम, तो इसको आपको पढ़ लेना है। Define curriculum, what is curriculum, what do you mean by curriculum, what are principle of curriculum, same question है, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चन। उसके बाद लर्नर सेंटर करिकुलम डेवलपमेंट, आपको ये पढ़ लेना है कि लर्नर सेंटर करिकुलम डेवलपमेंट कैसे किया जाता है, क्या है ये, इसका बेनिफिट क्या है, इसका इम्पोर्टेंट क्या है और डिमेरिट क्या है, ये सब आपको याद कर लेना है। इसके बाद आपको जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड करिकुलम डेवलपमेंट, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कॉम्पिटेंसी बेस्ड करिकुलम का क्या मतलब है कि एक बच्चा 8 क्लास में है और उसका कैपेसिटी इतना ही है कि वो क ख ग घ ही याद कर सके, तो आप उसको रॉकेट साइंस नहीं पढ़ा सकते हैं। तो इस आधार पर आपको करिकुलम डेवलपमेंट करना है, इसको समझाना है आपको इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट है हमारा external agency role in curriculum development. तो एक्सटर्नल एजेंसी का क्या रोल है हमारा करिकुलम डेवलपमेंट में, तो यहाँ पर एक्सटर्नल एजेंसी में आपका आ जाएगा आपका जो फैमिली है, सोसाइटी है, पॉलिटिक्स है, इकोनॉमिक्स है और रिलीजन है, कास्ट है, कल्चर है, क्रीड है, ये सब आ जाएगा। यदि एक गवर्नमेंट जो है किसी पार्टिकुलर धर्म से रिलेटेड है तो वो चाहेगा कि सारा जो करिकुलम में हो वो उसी धर्म का चीज़ उस करिकुलम में देखने को मिलेगा। जैसे मैं करंट गवर्नमेंट का कहना है कि भगवत गीता जो है उसका पाठन जो है हर एक स्कूल में होना चाहिए। इसी तरह से हर ये क्या है पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हो रहा है करिकुलम में। इसके अलावा जो कल्चर है उसके अनुसार हमारा हिंदी चैप्टर में आपको कहानियाँ और पोएम देखने को मिलेगा, ये क्या है वहाँ का सोसाइटी का कल्चरल का इन्फ्लुएंस है, तो इसको आपको समझाना है। नेक्स्ट है सब्जेक्ट बेस्ड करिकुलम।
कोई सब्जेक्ट है उसे पार्टिकुलर उस सब्जेक्ट से रिलेटेड करिकुलम डेवलप किया जाता है। बायो का सब्जेक्ट है तो बायो बेस्ड, बायो ओरिएंटेड जो है करिकुलम को डेवलप किया जाता है, कैसे किया जाता है और ये लर्नर सेंटर करिकुलम डेवलपमेंट से कैसे डिफरेंट है, इसका एडवांटेज, नीड और डिसएडवांटेज, ये सब आपको लिखना है। नेक्स्ट है हमारा जो स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है वो है क्या, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे फंक्शन करता है, ये सवाल पूछा जा सकता है। और स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन जो है या स्कूल मैनेजमेंट करिकुलम डेवलपमेंट में कैसे हेल्प करता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि प्रोसेस क्या है करिकुलम डेवलपमेंट का, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर इसको भी आपको पढ़ लेना है। Role of teacher curriculum development में क्या है, इसको भी पढ़ लेना है। कंपोनेंट करिकुलम का क्या है, इसको पढ़ लेना है। और यहाँ पर आपको यूटिलिटी ऑफ गुड टीएलएम, जैसा क्वेश्चन नंबर वन है गुड टेक्स्ट बुक, वैसे ही utility of good TLM आपको पढ़ लेना है। उसके बाद जो मोस्ट डिफ़िकल्ट क्वेश्चन जो पूछा जाता है इसमें वो है बिहेवियरिस्टिक और constructivist approach of curriculum development. इसमें आपको बिहेवियरिस्टिक जो है, जो आपका एक्सपेरिमेंट किया था डॉग वाला, सलाइवा जो गिर रहा था, उसके आधार पर जो है करिकुलम डेवलप किया जाता है, यानी कि कंडीशनिंग के आधार पर जो करिकुलम डेवलप किया जाता है उसको समझाना है। तो इसमें आपको दो चार थ्योरी लिखना पड़ेगा। इसके अलावा कंस्ट्रक्टिविस्ट है, जैसे पियाजे जो है कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, वाइगोत्स्की जो है कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, तो इसके आधार पर जो आपका करिकुलम डेवलप किया जाता है उसको एक्सप्लेन करना है। तो ये हमारा टोटल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। बाकी यदि कोई भी क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you, signing off.